Good morning students, welcome back to my YouTube channel. Today we will learn the trick to multiply any two digit number. मान लो हमारे पास कोई भी 2 डिजिट नंबर है, जैसे कि 23 एंड 12। हमने इन दोनों नंबर्स को multiply करना है। तो नॉर्मली हम स्कूल्स में कैसे करते थे कि पहले 2 को 3 से multiply करते थे और वो यहाँ पे लिखते थे, फिर 2 को 2 से multiply करते थे और 4, फिर यहाँ पे हम क्रॉस डाल के 1 को इन दोनों नंबर से multiply करते थे। तो 1 को 3 से किया तो 3, 1 को 2 से किया तो 2, फिर इन दोनों नंबर्स को हम ऐड कर देते थे तो 6, 4 प्लस 3 7 एंड 2, तो हमारे पास आंसर आ गया 276। ऑल्दो ये मेथड भी बहुत इजी मेथड है 2 डिजिट नंबर्स की multiplication करने के लिए, लेकिन अगर हमने डिजि-, 2 डिजिट नंबर्स की multiplication विद इन सेकेंड करनी है तो उसके लिए हमारे पास एक ट्रिक होती है। वो ट्रिक सीखने से पहले हम उसके कुछ रूल के बारे में पढ़ेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। मान लो हमारे पास 2 डिजिट नंबर्स हैं A, B, C and D, इनकी हमने multiplication करनी है। तो इनकी multiplication करने के लिए हम 3 स्टेप्स फॉलो करेंगे, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। पहले स्टेप में हम B को D से multiply करेंगे। So first step is B into D. Second step में हम A को D से multiply करेंगे और B को C से multiply करके उन दोनों को ऐड कर देंगे। So second step is A into D plus B into C. और थर्ड स्टेप में हम फिर से A को C से multiply कर देंगे। तो third step is A into C. तो अब हम यही क्वेश्चन इस ट्रिक से करके देखेंगे। सो 23 इंटू 12, इनका, इनका हमने multiplication करना है। So first step was B into D. पहले स्टेप में हमने B को D से multiply किया, यानी कि हमने 2 को 3 से multiply करना है। So 2 into 3 is 6। Second step में हमने क्या करना है, A को D से multiply करना है और B को C से multiply करके उनको ऐड करना है। सो 2 को हम 2 से multiply करेंगे और 1 को 3 से multiply करके इनके, इनको ऐड करना है। So 2 into 2 is 4, 1 into 3 is 3, so 4 plus 3 is 7, तो यहाँ पे 7 आ जाएगा। फिर थर्ड स्टेप में हमने A को C से multiply करना है। So A into C, 1 into 2 that is 2, so answer is 276। और यहाँ पे भी हमारा आंसर 276 आया था। So it is the method और a trick by which we can solve the multiplication of a 2 digit number.
तो अब हम कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे उस ट्रिक की हेल्प से। So first question is forty six into thirty two. तो पहले स्टेप में क्या करना होता है, हमने बी को डी से multiply, यानी कि फर्स्ट स्टेप में हमने टू को सिक्स से multiply करना है। सो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू यहाँ पे फिर हम वन को कैरी कर देंगे। फिर सेकंड स्टेप में हमने फोर को टू से multiply करना है और थ्री को सिक्स से multiply करना है और उन दोनों को ऐड करना है। सो फोर टू ज़ार एट एंड सिक्स थ्री ज़ार एटीन, इनको हम ऐड कर देंगे। वन कैरी पे भी था इसलिए वो भी साथ में ही ऐड होगा। So eight eight sixteen one seventeen, seven one carry twenty seven, so seven आ जाएगा। फिर हमने टू दोबारा से कैरी चला गया। फिर four into three that is twelve, twelve plus two is fourteen, so one four seven two is your answer. Next question is fifty three into twenty four. So सबसे पहले हम फोर को थ्री से multiply करेंगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू वन कैरी फाइव। फिर हमने क्या करना है, इस फाइव को फोर से multiply करना है, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फिर टू को थ्री से multiply करना है, थ्री टू ज़ा सिक्स, उनको ऐड कर देना है। So that is twenty seven, so seven आ जाएगा, टू फिर से कैरी चला गया। सो फिर यहाँ पे फाइव को टू से multiply करना है, फाइव टू ज़ा ten and two is twelve, so answer is one twenty one two seven two. Next is twenty nine into seventeen. So सबसे पहले सेवन को नाइन से multiply करेंगे, सेवन नाइन ज़ा sixty three, three six carry. Next is two into seven and plus one into nine, seven two ज़ा फोर्टीन, वन इंटू नाइन इज नाइन। इनको ऐड करेंगे हमारे पास आएगा six four ten plus nine nineteen twenty nine, तो यहाँ पे नाइन आ जाएगा और टू फिर से कैरी चला जाएगा। सो फिर वन को टू से multiply कर देंगे और ये टू काउंट कर लेंगे, दैट इज़ फोर नाइन्टी थ्री। मैंने ये दो क्वेश्चंस आपको होमवर्क में दिए हैं, इसका आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। If you like my video please do like, share and subscribe my channel. Thank you.